अध्याय नौ। हम इसके बाद काफ़ी समय तक नहीं मिल पाएंगे, गुरुजी, नागा ने कहा। प्रभु इंद्र के मंदिर में राम और वशिष्ठ ने शुक्राचार्य के विषय में जो बातें की थीं, उसे हुए कुछ महीने बीत गए थे। गुरुकुल में राजकुमारों की औपचारिक शिक्षा भी पूरी हो गई थी और अगले दिन वे अपने घर वापस लौट जाने वाले थे। लक्ष्मण ने देर रात गए आखिरी बार घुड़सवारी करने का निर्णय लिया था। जब वह खामोशी से वापस लौट रहे थे तो उन्हें गुरु और रहस्यमय नागा की मुलाकात की पुनरावृत्ति देखने को मिली। एक बार फिर से वे फुल पुल के नीचे ही मिल रहे थे। हाँ, यह मुश्किल होगा, वशिष्ठ ने सहमति जताई। अयोध्या के लोग मेरे जीवन के दूसरे पहलू से अनजान हैं, लेकिन मैं संपर्क करने का कोई ना कोई रास्ता निकाल लूँगा। उसकी कमर के निचले भाग से बाहर की तरफ उभरा हुआ अंग बोलते समय पूंछ के समान हिलने लगा। मैंने सुना है कि आपका पूर्व मित्र रावण के संपर्क में आकर बहुत तरक्की कर रहा है। वशिष्ठ ने बोलने से पहले आंखें बंद करके गहरी सांस ली। वह हमेशा मेरा मित्र रहेगा। उसने मेरी तब मदद की थी जब मैं अकेला था। नागा ने आंखें सिकोड़कर चिढ़ जताई। गुरुजी, आपको कभी मुझे यह कहानी सुनानी पड़ेगी। हुआ क्या था? वशिष्ठ व्यंग्यपूर्ण हंसी हंसे। कुछ कहानियां अनकही ही रह जानी चाहिए। नागा को महसूस हुआ कि उसने किसी दर्दनाक पहलू को छेड़ दिया था, इसलिए उसे वहीं रुक जाना होगा। लेकिन मैं जानता हूं कि तुम यहाँ क्यों आए हो, वशिष्ठ ने विषय बदलते हुए कहा। नागा मुस्कुराया, मुझे जानना है। राम, वशिष्ठ ने सहजता से बताया। नागा चकित रह गया। मैंने तो सोचा था कि वह राजकुमार भरत होंगे। नहीं, वह राम है, उन्हें होना ही था। नागा ने सहमति में सिर हिलाया। तो राजकुमार राम, आप जानते हैं ना कि आप जब चाहें हमारी मदद ले सकते हैं। हाँ, मैं जानता हूँ। लक्ष्मण के दिल की धड़कन इतनी तेज हो चुकी थी कि वह आगे कुछ नहीं सुन पा रहे थे। दादा, आप सच में दुनिया को नहीं समझते, लक्ष्मण चिल्ला रहे थे। प्रभु इक्ष्वाकु के नाम पर तुम बस वापस जाकर सो जाओ, उत्तेजित राम बुदबुदाए। तुम्हें हर जगह षड्यंत्र नजर आता है। लेकिन लक्ष्मण, दादा वे आपको मारने का निर्णय कर चुके हैं, मैं जानता हूँ। तुम कब मानो कि मानोगे कि कोई भी मुझे मारने की कोशिश नहीं कर रहा? गुरुजी मुझे क्यों मारना चाहेंगे? कोई भी मुझे क्यों मारना चाहेगा? राम ने पूछा। ना तो मुझे ना तो कोई मुझे तब मारना चाहता था जब मैं घुड़सवारी कर रहा था, और ना कोई मुझे आज मारना चाहता है। मैं उतना महत्वपूर्ण नहीं हूँ, तुम जानते हो। अब जाओ, जाकर सो जाओ। दादा, आपको कोई अंदाज़ा नहीं है, इस स्तर पर मैं नहीं जानता कि कैसे आपकी रक्षा कर पाऊंगा। तुम हमेशा मुझे किसी न किसी तरह बचा लेते हो। राम ने नरम आवाज़ में अपने चिंतित भाई के गाल खींचते हुए कहा, अब सो जाओ। दादा, लक्ष्मण।
घर पर तुम्हारा बहुत बहुत स्वागत है मेरे बच्चे, कौशल्या ने खुशी से रोते हुए कहा। खुशी के आंसुओं को छिपाने में असमर्थ रानी गर्व से अपने बेटे को निहार रही थी। उन्होंने राम के दोनों कंधे पकड़ रखे थे। राम भावनाओं के इस खुले प्रदर्शन में कुछ असहज थे। अपनी माँ की ही तरह अयोध्या के 18 वर्षीय रघुवंशी राजकुमार का भी रंग कुछ सांवला और त्वचा बेदाग थी, जिस पर उनकी सफ़ेद धोती और अंगवस्त्र खूब फब रहे थे। उनके चौड़े कंधे, पतली काया और मजबूत कमर धनुर्विद्या में उनकी महारत की गवाही दे रहे थे। लंबे बाल सफाई से सिर पर जूड़े के रूप में बंधे थे। कानों में कुंडल और गले में रुद्राक्ष की माला पड़ी थी। कुंडल किरणें बिखेरते सूरज के आकार में बने थे, जो सूर्यवंशी शासकों का प्रतीक थे। रुद्राक्ष की माला के मनके रुद्राक्ष नाम के पेड़ से ही थे, जो प्रभु रुद्र का प्रतिनिधित्व करते थे, जिन्होंने हजारों साल पहले भारत को बचाया था। जब आखिरकार उनकी मां का रोना बंद हुआ तो वह उनसे अलग हुए। उन्होंने एक घुटने पर झुकते हुए पिता के सम्मान में सिर झुकाया। भरे हुए दरबार में एक निस्तब्ध खामोशी छा गई। जहां इस स्वागत समारोह का आयोजन किया गया था, अयोध्या के दरबार ने पिछले दो दशकों में ऐसी भारी भीड़ नहीं देखी थी। महल के ही साथ शाही दरबार का निर्माण राम के परदादा सम्राट रघु के शासनकाल में हुआ था। उन्होंने कई अभूतपूर्व विजय हासिल करके अयोध्या के महल का शानदार पुनरुद्धार करवाया था। उनका नाम इतना विख्यात हुआ कि अयोध्या के राजघराने को इक्ष्वाकु का वंश के स्थान पर रघु का वंश कहा जाने लगा। राम का हृदय इस बदलाव को स्वीकार नहीं कर पाया था। उनके लिए यह इस श्रृंखला के साथ धोखा था। किसी की महान उपलब्धि पूर्वजों की ख्याति को तो नहीं ढक सकती थी। वह अपने परिवार को इक्ष्वाकु का वंश ही कहने वाले थे। आखिरकार इक्ष्वाकु ही इस वंश के प्रवर्तक थे, लेकिन राम के अभिमत से शायद ही किसी को दिलचस्पी थी। राम अभी भी घुटने पर ही झुके थे, लेकिन आधिकारिक स्वीकृति उन्हें नहीं मिल रही थी। राजगुरु वशिष्ठ सम्राट के दाहिनी ओर बैठे खामोश अस्वीकृति से उन्हें देख रहे थे। विचारों में खोए दशरथ मानो शून्य में तक रहे थे। उनके हाथ शेर के आकार में बने सिंहासन के सुनहरे हत्थे पर रखे थे। सिंहासन के ऊपर सुनहरा मंडप लगा था, जिस पर अमूल्य रत्न जड़े हुए थे। आलीशान दरबार और सिंहासन अयोध्यावासियों की ताकत और प्रभुत्व का प्रतीक था, या कम से कम उस प्रतिष्ठा का जो अब धूमिल पड़ रही थी। पपड़ाता रंग और सामान के घिसे हुए किनारे अब साम्राज्य के पतन की कहानी बयां करने लगे थे। सिंहासन से कुछ कीमती पत्थर निकाले जा चुके थे, शायद कर अदा करने के लिए। हजारों स्तंभों वाला दरबार आज भी आलीशान प्रतीत होता था, लेकिन पुरानी आंखें जो अतीत के शानदार दिन देख चुकी थीं, उन्हें दीवारों पर लगे रेशमी पर्दों पर प्राचीन ऋषियों की वे छवियां याद आती थीं, जो कभी ज्ञान का प्रतीक हुआ करती थी। वह यकीनन धूमिल पड़ते समय में धुंधला गई होंगी। जब राम इंतजार कर रहे थे तो दरबार में एक अजीब सी शर्मिंदगी छा गई।
दरबारियों की सुगबुगाहट उसी बात को पुख्ता कर रही थी जिसे सब जानते थे, राम प्रिय पुत्र नहीं थे। पुत्र स्थिर और दृढ़ था, सच सच बताया जा चुका था, जिसमें जरा भी ताज्जुब नहीं था। तिरस्कृत और अभिशप्त जीवन जीते हुए वह इन चीज़ों को अनदेखा करना सीख गए थे। गुरुकुल से हर बार की वापसी उनके लिए पीड़ादायक होती थी। लोग किसी न किसी तरह उनके दुर्भाग्यपूर्ण जन्म की याद दिला देते थे। कलंक सात हज़ार बत्तीस। माया कैलेंडर के अनुसार उनके जन्म का वर्ष भुलाया नहीं गया था। इसने उनका बचपन दुश्वार कर दिया था, लेकिन उन्हें याद है कि उनके पिता समान गुरु वशिष्ठ ने उनसे क्या कहा था। किमपि नु जानाः वादिशयति तदेव कार्यम जानानाम। लोग बेकार बातें करेंगे, आखिरकार यही तो उनका काम है। केकई अपने पति के पास आई और घुटनों पर झुकते हुए दशरथ का हाथ आंशिक रूप से शिथिल हाथ उठाकर आगे की ओर बढ़ाया। सार्वजनिक रूप से कर्तव्यपरायण होने का धर्म निभाते हुए वह अपना क्रोध एकांत में जाहिर करती थी। उन्होंने दबी आवाज में निर्देश दिया, राम का स्वागत कीजिए, याद रखिए संतति संरक्षक नहीं। सम्राट के चेहरे पर चेतन की एक झलक आई। दर्भपूर्ण ढंग से ठुड्डी उठाते हुए उन्होंने कहा, उठो रामचंद्र, रघुवंश की संतति। वशिष्ठ ने अस्वीकृति में अपनी आंखें सिकोड़ी और राम की ओर देखा। बहुमूल्य सज-धज और भारी आभूषणों से सुशोभित, संपन्न, कुलीन, गोरी रंगत वाली स्त्री जिसकी कमर कुछ झुकी हुई थी, पहली पंक्ति में बैठी थी। चेहरे पर पुरानी बीमारी के दाग और झुकी हुई कमर के साथ वह कुछ भयावह प्रतीत हो रही थी। अपने पास खड़े आदमी से मुड़ते हुए वह बोली, हम्म, तुम्हें कुछ समझ आया द्रुह्यु संतति, संरक्षक नहीं। द्रुह्यु ने सम्मान से सिर झुकाया। वह सप्त सिंधु के सबसे धनी और ताकतवर व्यापारी से बात कर रहा था। जी मंथरा जी। दशरथ द्वारा संरक्षक शब्द का इस्तेमाल नहीं करने का मतलब साफ था कि राम को पहली संतान होने का फल नहीं मिलने वाला था। राम बिना कोई निराशा जाहिर किए शिष्टता से उठ गए। हाथ जोड़ते हुए उन्होंने सिर झुकाकर कड़क आवाज में कहा, महान भूमि के सभी देवता आपकी रक्षा करें पिताजी। फिर वह पीछे आकर अपने भाइयों के साथ एक पंक्ति में खड़े हो गए। राम के साथ खड़े हुए भरत हालांकि कद में उनसे छोटे लेकिन काठी में भारी थे। सालों की मेहनत उनकी मांसपेशियों में झलकने लगी थी। बदन पर लगे संघर्ष के चिन्ह उन्हें आकर्षक व्यक्तित्व प्रदान कर रहे थे। गोरी रंगत उन्हें अपनी मां से विरासत में मिली थी, उस पर नीली धोती और अंगवस्त्र खूब शोभित हो रहे थे।
लंबे बालों को जिस पट्टी से उन्होंने व्यवस्थित किया था, वह सुनहर, सुनहरी मोर के पंखों से गुथी थी। यद्यपि उनका आकर्षण उनकी आंखों और चेहरे पर था, तीखी नाक, मजबूत ठोड़ी और शरारती आंखें। हालांकि इस पल आंखों से उदासी साफ झलक रही थी। उन्होंने चिंतित नजरों से भाई राम को देखा और फिर गुस्से में दशरथ की ओर बढ़ चले। भरत जानबूझकर रूखेपन से आगे बढ़े और एक घुटने पर बैठ गए। दरबारीगण हैरान थे कि भरत ने अपना सिर नहीं झुकाया था। वह खुले विरोध से अपने पिता को देख रहे थे। केकई दशरथ के पास ही खड़ी थी। उन्होंने अपने बेटे को देखा और आंखों ही आंखों में उन्हें सिर झुकाने का निर्देश दिए। लेकिन ऐसी फटकार के लिए भरत अब काफ़ी बड़े हो गए थे। अलक्षित रूप से केकई ने अपना सिर झुकाकर दशरथ के कान में कुछ कहा। दशरथ ने वही दोहरा दिया जो उनसे कहा गया था। उठो भरत, रघुवंश की संतति। भरत खुशी से मुस्कुरा दिए। आखिरकार वे संरक्षक की उपाधि से बच गए थे। वह खड़े हुए और औपचारिकता से बोले, प्रभु इंद्र और प्रभु वरुण आपको विवेक प्रदान करें पिताजी। भाइयों के पास जाते हुए उन्होंने राम को आंख मारी। राम शांत थे। फिर लक्ष्मण की बारी आई। जब वह आगे आए तो सभासद उनका विशाल शरीर और लंबा कद देखकर दंग रह गए। यद्यपि प्राय अस्त व्यस्त रहने वाले लक्ष्मण को मां सुमित्रा ने समारोह के लिए खासतौर पर तैयार होने के निर्देश दिए थे। अपने प्रिय भाई की ही तरह लक्ष्मण भी आभूषण पहनने से कतराते थे। उन्होंने भी बस कानों में कुंडल और गले में रुद्राक्ष की माला ही धारण की थी। उनका काम बिना किसी झंझट के खत्म हो गया और फिर तुरंत ही शत्रुघ्न आ गए। छोटे राजकुमार ने सतर्कता से अपनी पोशाक चुनी थी। उनके बाल विधि पूर्वक बंधे थे। धोती और अंगवस्त्र दबाकर व्यवस्थित किए गए थे। उन्होंने सादे और कम आभूषण धारण किए थे। रस्म अदायगी पर उन्हें भी रघु की संतति उपाधि से ही नवाजा गया। दरबार में समारोह संपन्न होने की प्रक्रिया चलने लगी। केकई दशरथ की मदद को आगे आई। उन्होंने दशरथ के पास खड़े सेवक को संकेत किया। सेवक ने कं, सेवक के कंधे पर हाथ रखते हुए दशरथ की नज़र वशिष्ठ पर पड़ी, जो अपने आसन से उठ रहे थे। दशरथ ने हाथ जोड़कर प्रणाम किया। गुरुदेव। वशिष्ठ ने हाथ उठाकर राजा को आशीर्वाद दिया। महाराज, प्रभु रुद्र आपको दीर्घायु प्रदान करें। दशरथ ने सिर हिलाया और एक उड़ती नज़र अपने बेटों पर डाली, जो दृढ़ता के साथ खड़े थे। उनकी आंखें राम पर टिकी, तभी उन्हें खांसी उठाई और वह मुड़कर सहायक के साथ चले गए। केकई भी दशरथ के पीछे दरबार से बाहर चली गई। हरकारे ने सम्राट के बाहर जाने की घोषणा की और फिर भरा हुआ दरबार भी खाली होने लगा। मंथरा अपनी जगह पर खड़ी रही, उसकी नज़रें चारों राजकुमार पर ही टिकी थी।
क्या हुआ स्वामिनी? द्रुह्यु फुसफुसाया। आदमी का दब्बू आचरण बता रहा था कि वह महिला कितनी शक्तिशाली होगी। कहा जाता था कि मंथरा तो सम्राट से भी अधिक संपन्न थी। साथ ही साथ वह साम्राज्य सबसे महत्वपूर्ण व्यक्तित्व केकई को भी, केकई की भी मुँह लगी थी। कहने वाले तो यह भी कहते थे कि राक्षस राज रावण से भी उसकी संधि थी। हालाँकि आखिरी बात को मनगढ़ंत ही माना जा सकता था। भाई एक दूसरे के काफ़ी करीब हैं, मंथरा ने फुसफुसाते हुए कहा। हाँ, लगता तो है। दिलचस्प। उम्मीद तो नहीं थी, लेकिन है मज़ेदार। द्रुह्यु संदेह से देखता हुआ बुदबुदाया, आप क्या सोच रही हैं स्वामिनी? काफ़ी समय से मेरे मन में यह विचार चल रहे हैं, मैं तय नहीं कर पा रही कि हम राम को पूरी तरह से नकार सकते हैं। आखिरकार अठारह सालों से तिरस्कार सहते हुए भी वह मजबूती और दृढ़ता से खड़े हैं। और भरत यकीनन अपने भाई के प्रति समर्पित हैं। तो हमें क्या करना चाहिए? वे दोनों ही मूल्यवान हैं, दोनों में से एक पर दाव लगाना मुश्किल हो रहा है। लेकिन भरत रानी केकई का मैं सोच रही हूँ, अपने सहायक की बात बीच में काटते हुए मंथरा बोली, मैं कोई रास्ता निकाल लूँगी जिससे रोशनी ज़्यादा से ज़्यादा समय इनके साथ बिता सके। इन राजकुमारों के बारे में ज़्यादा पता लगाना होगा। द्रुह्यु चकित रह गया, स्वामिनी क्षमा करें, लेकिन आपकी बेटी बहुत मासूम है। वह अभी कन्याकुमारी है। वह शायद यह कर पाने में उसकी मासूमियत ही तो हमारे काम आएगी, मूर्ख। एक मासूम नारी का मुकाबला कोई नहीं कर सकता। सभी वीर पुरुष उसके सम्मान और सुरक्षा के लिए प्रेरित रहते हैं। अध्याय दस। शुक्रिया। भरत ने मुस्कुराते हुए अपना दाहिना हाथ उठाकर कलाई पर बंधी सोने की तार की राखी देखी। एक दुबली पतली युवती उनके पास खड़ी थी, उसका नाम रोशनी था। राजकुमार के राजकुमारों के स्वागत में हुए समारोह को बीते कुछ सप्ताह हो गए थे। लक्ष्मण और शत्रुघ्न की कलाइयों पर पहले ही राखी बंध चुकी थी। यह वह वचन है जो एक भाई अपनी बहन की सुरक्षा का देता है। परंपरा से भिन्न रोशनी ने राखी बांधने के लिए सबसे पहले छोटे भाई को चुना था और फिर उम्र के हिसाब से बड़े भाइयों का नंबर आ रहा था। वे अयोध्या महल के आलीशान शाही बगीचे में बैठे थे। ऊँची चोटी पर स्थित महल से उसकी दीवारों और विशाल नहर के परे शहर का असाधारण दृश्य दिखाई देता था। बगीचे को वनस्पति संरक्षण की शैली में तैयार किया गया था, जिसमें न केवल सप्त सिंधु के फूलदार वृक्ष थे, बल्कि दुनिया भर के पौधे वहाँ पाए जाते थे। इसकी भव्य विविधता भी इसकी सुंदरता का स्रोत थी, जो सप्त सिंधु के मिश्रित चरित्र को प्रतिबिंबित करती थी। घनी घास के कालीन समान मैदानों के बीच बने चौड़े मार्ग ज्यामितीय संतुलन की बेल समान लगते थे।
हाय, अयोध्या पर आए संकट की मार इस सुंदर बगीचे में भी देखने मिल रही थी। बीच बीच में उजड़ी सी जमीन कालीन में टाट के पैबंद जैसी प्रतीत हो रही थी। रोशनी ने भरत के माथे पर चंदन का तिलक लगाया। गोरी रंगत रोशनी को अपनी माँ से विरासत में मिली थी, लेकिन अन्य किसी मामले में उनकी कोई समानता नहीं थी। सौम्य और कमसिन वह मृदुभाषी थी। उसकी हंसी बच्चों के समान थी। उसकी पोशाक की सादगी बताती थी कि उसे अपने परिवार की संपन्नता से कुछ लेना देना नहीं था। उसने दूधिया धोती के साथ सफ़ेद चोली पहन रखी थी। कानों में छोटी छोटी बालियां, हाथ में रुद्राक्ष का बना कंगन उसके शांत चेहरे में चार चांद लगा रहा था। लंबे लहराते बालों की सुरुचिपूर्ण चोटी बनाई गई थी। हालांकि उसका जादुई आकर्षण उसकी आंखें ही थीं, जिनमें कोमलता और योगिनी के समान बिना शर्त स्नेह भरा हुआ था। भरत ने कमर पेटी से स्वर्ण मुद्राओं से भरी थैली निकालकर रोशनी की ओर बढ़ाई। यह मेरी बहन के लिए। रोशनी ने त्योरी चढ़ाई। यह प्रचलन बन गया था कि राखी बंधवाने के बाद भाई अपनी बहन को भेंट दें। रोशनी जैसी महिलाएं इस प्रचलन को बढ़ावा नहीं देती। उनका मानना था कि वे ब्राह्मण, वैश्य और शूद्रों का काम करने में समर्थ थी, मसलन ज्ञान, व्यापार और शारीरिक श्रम में। जो काम उन्हें चुनौतीपूर्ण लगता था वह था क्षत्रियों का, क्योंकि वे शारीरिक रूप से ताकतवर और हिंसक नहीं होती। प्रकृति ने उन्हें कुछ दूसरी नेमतें दी थीं, तो वे मानती थी कि राखी में उन्हें सुरक्षा के वचन के अतिरिक्त कुछ और देना उनका अपमान था। हालांकि रोशनी इससे निष्ठुरता से नहीं जताना चाहती थी। भरत, मैं तुमसे बड़ी हूँ, रोशनी ने मुस्कुराकर कहा। मुझे नहीं लगता कि तुम्हारा मुझे मुद्राएं देना उचित है, लेकिन तुम मुझे मेरी सुरक्षा का वचन दे सकते हो। यकीनन, भरत ने तुरंत थैली अपनी कमर पेटिका में रखते हुए कहा, तुम तो मंथरा जी की बेटी हो, तुम्हें धन की ज़रूरत क्यों होने लगी? रोशनी तुरंत खामोश हो गई। राम देख पा रहे थे कि उसे ठेस पहुंची थी। वह जानते थे कि वह अपनी माँ की अपार संपन्नता को लेकर सहज नहीं थी। उसे यह बात तकलीफ देती थी कि देश में अधिकांश लोग गरीबी के दलदल में फंसे थे। सब जानते थे कि अपनी माँ द्वारा दी जाने वाली आलीशान दावतों से अक्सर रोशनी रोशनी नदारद रहती थी। ना ही वह अपने साथ अंगरक्षकों को लेकर घूमती थी। वह परोपकार के अनेक कामों में धन और समय का दान देती थी, खासतौर पर बच्चों की शिक्षा और स्वास्थ्य में, जिन्हें मैत्रेयी स्मृति विधि पुस्तक में सबसे महत्वपूर्ण बताया गया है। वह अक्सर ज़रूरतमंदों को अपनी चिकित्सीय सुविधाएं भी उपलब्ध कराती थी। यह हैरानी की बात है कि भरत दादा ने आपको राखी बांधने दी, रोशनी दीदी, शत्रुघ्न ने उस अजीब सी खामोशी को तोड़ते हुए अपने बड़े भाई को छेड़ा। हाँ, लक्ष्मण ने कहा, हमारे प्यारे दादा यकीनन लड़कियों से प्यार करते हैं, लेकिन भाई के रूप में नहीं। और मैंने तो सुना है लड़कियां इन्हें प्यार करती हैं, रोशनी ने स्नेह से भरत को देखते हुए कहा, क्या आपको ख्वाबों की कोई ऐसी प्रेमिका नहीं मिली जो आपके पैरों में बंधन डालकर आपको एक जगह टिकने पर मजबूर कर दे? मेरे ख्वाबों की प्रेमिका है, भरत ने शर्माते हुए कहा। समस्या यह है कि जैसे ही मेरी आंखें खुलती हैं वह चली जाती है। शत्रुघ्न, लक्ष्मण और रोशनी खिलखिलाकर हंसे, हंस पड़े, लेकिन राम इसमें शामिल नहीं हो पाए। वे जानते थे कि हंसी हंसी में भरत अपने दिल का दर्द छिपाने की कोशिश कर रहे थे। वह अभी तक राधिका को नहीं भूले थे। राम उम्मीद कर रहे थे कि उनका भावुक भाई कहीं इस गम को पूरी जिंदगी ना पाले रखे। मेरी बारी, राम ने कहते हुए अपना दाहिना हाथ आगे बढ़ाया। लक्ष्मण ने कुछ दूरी पर वशिष्ठ को आते देखा। वह तुरंत किसी संभावित खतरे की आशंका से आसपास के क्षेत्र को परखने लगा। वह अभी भी अपने गुरु के प्रति संदेहास्पद थे। मैं हमेशा तुम्हारी सुरक्षा का वचन देता हूँ बहन, राम ने स्नेह से अपनी कलाई पर बंधी सुनहरी राखी और फिर रोशनी को देखते हुए कहा। रोशनी ने मुस्कुराकर राम के मस्तक पर चंदन का तिलक लगा दिया। वह मुड़कर एक तिपाई पर आरती की थाली रखने गई। दादा, लक्ष्मण ने चिल्लाते हुए पूरे बल से राम को धक्का दिया। लक्ष्मण के अपार बल से राम जोर से पीछे गिरे और उसी पल पेड़ की एक भारी शाखा ठीक वहीं गिरी जहां राम खड़े थे। उस शाखा ने लक्ष्मण के कंधे को घायल कर उनकी हंसली तोड़ दी। हड्डी टूटते ही वहां से भारी मात्रा में खून बहने लगा। लक्ष्मण! सारे भाई चिल्लाते हुए उसकी ओर दौड़े। वह ठीक हो जाएंगे, रोशनी ने शल्य चिकित्सा कक्ष से बाहर आते हुए कहा। वशिष्ठ, राम, भरत और शत्रुघ्न दुखी मन से आयुरालय के सभाकक्ष में खड़े थे। सुमित्रा आयुरालय के दीवार से सटे आसन पर बैठी थीं। उनकी आंखों में आंसू थे। वह तुरंत उठकर रोशनी के पास गई। रानी साहिबा, उन्हें कोई स्थायी क्षति नहीं पहुंची है, रोशनी ने भरोसा दिलाया। उनकी हड्डी सही हो जाएगी। आपके पुत्र पूरी तरह स्वस्थ हो जाएंगे। हम खुशकिस्मत हैं कि वह शाखा उनके सिर पर नहीं गिरी। यह भी सौभाग्य है कि लक्ष्मण बैल के समान शक्तिशाली हैं, वशिष्ठ ने कहा। कोई कमजोर मनुष्य यह प्रहार नहीं सह पाता। एक बड़े कक्ष में लक्ष्मण की आंख खुली। उनकी शैया बड़ी लेकिन बहुत नरम नहीं थी, क्योंकि उनके घायल कंधे को सहारे की जरूरत थी। अंधेरे में वह अच्छी तरह नहीं देख पा रहे थे, लेकिन वह उस नर्म आवाज़ को पहचान सकते थे। पल भर में ही उन्हें अपनी शैया के पास बैठे राम दिखे, जिनकी आंखें लाल हो गई थीं। मैं उठ गया हूं दादा, लक्ष्मण ने सोचा। तीन परिचारिकाएं उनकी शैया की तरफ बढ़ीं। लक्ष्मण ने धीरे से गर्दन हिलाकर उन्हें मना कर दिया और वे वहीं रुक गई। राम ने कोमलता से लक्ष्मण के सिर पर हाथ फेरा। मेरा भाई। दादा, पेड़। वह शाखा सड़ चुकी थी लक्ष्मण, इसलिए वह गिरी। वह बुरा समय था, तुमने फिर से मेरा जीवन बचाया।
दादा, गुरुजी, तुमने मेरा प्रहार खुद पर ले लिया मेरे भाई। किस्मत ने जो चोट मेरे लिए लिखी थी वो तुमने अपने ऊपर ले ली, राम ने लक्ष्मण के माथे पर हाथ फेरते हुए कहा। लक्ष्मण के चेहरे पर आंसू की बूंदें गिरी। दादा, बातें मत करो, सोने की कोशिश करो, राम ने उसका मुंह मोड़ते हुए कहा। रोशनी आयुरालय के कक्ष में राजकुमार के लिए कुछ औषधियाँ लेकर दाखिल हुई। उस दुर्घटना को हुए एक सप्ताह बीत चुका था। लक्ष्मण अब स्वस्थ हो रहे थे और बेचैन भी। सब कहाँ हैं? परिचारिकाएं तो यहीं हैं, रोशनी ने मुस्कुराकर कहा। उसने एक प्याले में औषधियों का लेप बनाकर उसे लक्ष्मण को पकड़ाया। तुम्हारे भाई महल में नहाने और कपड़े बदलने के लिए गए हैं, वे जल्दी ही वापस आ जाएंगे। औषधि को खाते समय लक्ष्मण का मुंह वितृष्णा से बिगड़ गया। छी! औषधि का स्वाद जितना खराब होगा वह उतनी ही प्रभावशाली होगी। तुम चिकित्सक रोगियों को इतना सताते क्यों हो? धन्यवाद, रोशनी ने प्याला परिचारिका को पकड़ाते हुए मुस्कुराकर कहा। फिर वापस मुड़कर लक्ष्मण से पूछा, अब तुम्हें कैसा महसूस हो रहा है? मेरे बाएं कंधे में अभी भी सुन्नपन सा महसूस होता है। वह दर्द निवारकों की वजह से। मुझे उनकी ज़रूरत नहीं है। मैं जानती हूँ कि तुम दर्द सह सकते हो, लेकिन जब तक तुम मेरे रोगी हो तुम्हें ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। लक्ष्मण मुस्कुराए। बिल्कुल बड़ी बहन के जैसे कह रही हूँ, एक एक चिकित्सक की तरह कह रही हूँ, रोशनी ने हल्के से डपटा। उसकी आंखें लक्ष्मण की दाईं कलाई में बंधी राखी पर पड़ी। वह जाने के लिए मुड़ी, लेकिन फिर रुक गई। क्या हुआ? लक्ष्मण ने पूछा। रोशनी ने परिचारिका को बाहर भेज दिया। वह फिर उनकी शैया के पास आ गई। तुम्हारे भाई यहाँ अधिकांश समय रहते हैं, तुम्हारी माँ भी यहीं रहती हैं और बड़ी माताएं भी समय समय पर मिलकर जाती हैं। वे सभी यहाँ तुमसे मिलने आते हैं, कुछ समय बिताते हैं और फिर वापस महल में जाकर सो जाते हैं, जैसा कि मैंने सोचा भी था। लेकिन तुम जानते होंगे कि राम पिछले पूरे सप्ताह से यहीं पर थे। बस यहीं इसी कक्ष में सोते थे। वे वो सारे काम करते थे जो कि एक परिचारिका को करने चाहिए। मैं जानता हूँ वह मेरे दादा हैं। रोशनी मुस्कुराई। एक रात मैं तुम्हें देखने आई तो मैंने उन्हें नींद में बड़बड़ाते हुए सुना, मेरे पापों की सज़ा मेरे भाई को मत दो, मुझे सज़ा दो, मुझे सज़ा दो। वह हर बात के लिए खुद को दोषी मानते हैं, लक्ष्मण ने कहा। हर किसी ने उनकी ज़िंदगी नरक बना दी है। रोशनी जानती थी कि लक्ष्मण किस बारे में बात कर रहे थे। हमारी पराजय के लिए सब दादा को कैसे दोषी ठहरा सकते हैं? दादा का बस उस दिन जन्म हुआ था। हम लंका से इसलिए हारे थे क्योंकि वह लड़ाई में हमसे बेहतर थे। लक्ष्मण, तुम्हें अशुभ, अभिशाप, अपवित्र, क्या कोई ऐसा अपमान है जो नहीं हुआ हो? और फिर भी वह मजबूती और दृढ़ता से खड़े हुए हैं। वह किसी से नफरत नहीं करते, यहाँ तक कि उनके मन में असंतोष तक नहीं है। वह पूरा जीवन दुनिया से नाराज़ रहकर क्रोध में बिता सकते थे, लेकिन उन्होंने सम्मान का मार्ग चुना। वह कभी झूठ नहीं बोलते, क्या तुम जानती हो? वह कभी झूठ नहीं बोलते। लक्ष्मण अब रोने लगे थे।
और फिर भी उन्होंने एक बार मेरे लिए झूठ बोला। मैं रात को घुड़सवारी कर रहा था। यह जानते हुए भी कि यह गलत था, मैं गिरा और मुझे काफ़ी चोट आई। मेरी माँ बहुत नाराज़ थी, लेकिन दादा झूठ बोलकर मुझे उनके गुस्से से बचा लिया। उन्होंने कहा कि मैं उनके साथ अस्तबल में था और घोड़े ने मुझे लात मार दी। माँ ने उन पर तुरंत भरोसा कर लिया, क्योंकि दादा तो कभी झूठ बोलते ही नहीं थे। उनके मन में यह अपराध था, लेकिन मुझे बचाने के लिए उन्होंने उसे खुद पर ले लिया और फिर भी लोग उन्हें। रोशनी आगे बढ़कर लक्ष्मण के आंसू पोंछने लगी। वह उसी जोश में बोलते रहे, उनके गालों पर आंसू बह रहे थे। एक समय आएगा जब सारी दुनिया उनकी महानता को पहचान पाएगी। काले बादल सूर्य को हमेशा के लिए छिपाकर नहीं रख सकते। एक दिन वे छंट जाएंगे और चारों ओर उजाला हो जाएगा। तब सब जान जाएंगे कि मेरे दादा कितने महान हैं। मैं जानती हूँ, रोशनी ने नरमी से कहा। मंथरा अपने कार्यालय में खिड़की के पास खड़ी थी, जो उसके आलीशान निवास के ही एक छोर पर बना था। रियासत के विस्तार के साथ फैला, नज़ाकत से सहेजा हुआ बगीचा यकीनन सम्राट के बगीचे की तुलना में तो छोटा था। मंथरा का महलनुमा घर भी एक पहाड़ी पर स्थित था, जो शाही महल में कुछ कम ऊंचाई पर ही थी। उसका निवास स्थान उसकी सामाजिक हैसियत को बयां करता था। बेशक वह प्रतिभाशाली व्यापारी थी, वह मूर्ख नहीं थी। सप्त सिंधु का गैर व्यापारिक माहौल उसकी अपार संपत्ति के बावजूद उसका महत्व कम कर देता था। किसी में भी उसके मुंह पर कुछ कहने की हिम्मत नहीं थी, लेकिन वह जानती थी कि सब उसे क्या कहते थे, परदेसी दानव रावण की मुनाफाखोर सेविका। सच तो यह था कि व्यापारियों के पास लंका के व्यापारियों से समझौता करने के अलावा कोई विकल्प ही नहीं था, क्योंकि सप्त सिंधु के व्यापार पर रावण का एक छत्र साम्राज्य था। यह सप्त सिंधु के व्यापारियों की संधि नहीं थी, बल्कि उनके राजाओं की संधि थी। फिर भी व्यापारियों को संधि के नियमों से छेड़छाड़ के लिए धिक्कारा जाता था। सबसे सफल व्यापारी होने की वजह से मंथरा गैर व्यापारियों के निशाने पर जल्दी आती थी। लेकिन बचपन में ही वह इतना कुछ सह चुकी थी कि अब उसे किसी अवहेलना से कोई फर्क नहीं पड़ता था। गरीब परिवार में जन्म लेने वाली मंथरा को बचपन में ही चेचक की बीमारी हो गई थी, जो उसके चेहरे पर जिंदगी भर डरावने वाले निशान छोड़ गई। नियति का मन शायद इतने से ही नहीं भरा तो 11 साल की उम्र में उसे पोलियो हो गया। उसके घाव समय के साथ भर गए, लेकिन दाहिने पैर में पोलियो ने हल्का सा प्रभाव छोड़कर उसे हमेशा लंगड़ाकर चलने पर विवश कर दिया। 20 साल की उम्र में अटपटी चाल की वजह से वह अपनी एक मित्र के छज्जे से गिर गई और हमेशा के लिए अपनी पीठ को विकराल रूप से विकृत कर लिया।
पूरी युवावस्था उसने दूसरों के ताने सुने और आज भी वह इस अवहेलना को झेल रही है। बस अब किसी की सामने कहने की हिम्मत नहीं है। उसके धन से कौशल के साथ साथ अन्य कई राज्यों का भी वित्त चल रहा था। तो यह कहना बेकार है कि अब उसके पास खासी ताकत और प्रभाव था। स्वामिनी, आप मुझसे किस बारे में बात करना चाहती थी? द्रुह्यु ने उससे एक सम्मानित दूरी पर खड़े हुए पूछा। मंथरा लंगड़ाते हुए अपनी पीठिका के पास आई और अपने खास तैयार किए आसन पर बैठ गई। द्रुह्यु पीठिका के दूसरे छोर के पास खड़ा था। मंथरा ने अपनी उंगली घुमाई और वह तुरंत उसके पास आकर घुटनों के बल बैठ गया। वे दोनों कक्ष में अकेले थे। उनके बीच होने वाली बातचीत का कोई नहीं सुन सकता था। दूसरे सभी सेवक नीचे भूतल पर थे, सेवकों के लिए बने कक्ष में। लेकिन वह उसकी चुप्पी समझता था और उसमें तर्क देने का सामर्थ्य नहीं था। तो वह इंतजार करने लगा। मैं वो सब जान गई हूँ जो मुझे पता करना था, मंथरा ने बताया। मेरी प्यारी रोशनी ने भूलेपन से मुझे चारों राजकुमारों के चरित्र के बारे में बता दिया है। मैंने इस बारे में काफ़ी सोचा और अब मैंने निर्णय ले लिया है कि भरत राजनयिक मामलों को संभालेंगे और रामनगर व्यवस्था की निगरानी देखेंगे। द्रुह्यु हैरान था। मुझे तो लगा था कि आप राजकुमार राम को पसंद करने लगी हो स्वामिनी। अयोध्या के राजकुमार भरत के लिए राजनयिक मामले संभालना दूसरे साम्राज्यों के साथ रिश्ते संवारने का बेहतर अवसर था और इस तरह वह अपने भविष्य के साम्राज्य का आधार भी तैयार कर सकता था। अयोध्या सप्त सिंधु संघ की स्वामी थी। यद्यपि यह अब पहले जितनी ताकतवर नहीं रही थी, दूसरे राज्यों के साथ अच्छे संबंध बनाकर एक पहल प्राप्त की जा सकती थी। दूसरी ओर नगर व्यवस्था के मुखिया की भूमिका राजकुमार राम के जमीनी प्रशिक्षण में खासी अहम नहीं होगी। अपराध दर ऊंची थी, कानून और आदेश ताक पर थे और अधिकांश संपन्न लोगों ने अपने लिए स्वयं सुरक्षा व्यवस्था कर रखी थी। इसके परिणाम गरीबों को भुगतने पड़ते थे। यद्यपि एक तरफा व्याख्या से इस जटिल तस्वीर को नहीं समझा जा सकता, अधिकांशतः लोग खुद ही इस हालत के जिम्मेदार थे। गुरु वशिष्ठ ने एक बार कहा था कि अगर थोड़े लोग कानून का उल्लंघन करें तो उससे निपटा जा सकता है, लेकिन जब ज़्यादातर लोग यही कर रहे हों तो उस स्थिति में कानून को किसी तरह नहीं बचाया जा सकता। और अयोध्यावासी हर नियम को बेधड़क तोड़ रहे थे। अगर भरत ने राजनयिक संबंधों को अच्छी तरह से संभाल लिया तो वह दशरथ का वारिस बनने की मजबूत स्थिति में आ जाएंगे, जबकि राम का काम बिना यश और लाभ का था। अगर उन्होंने सख्त होकर अपराध पर नियंत्रण कर भी लिया तो लोग उन्हें निर्दयी होने के लिए कोसेंगे। अगर वह दयालु रहे और अपराध दर इसी तरह बढ़ती रही तो भी इसके लिए उन्हें ही जिम्मेदार माना जाएगा। और अगर किसी चमत्कार से उन्होंने अपराध दर कम करने के साथ साथ लोकप्रियता भी हासिल कर ली तो भी इससे उन्हें कोई लाभ नहीं मिलने वाला। अगले राजा के चयन में लोगों का विचार कुछ मायने नहीं रखता।
ओह, मुझे राम पसंद हैं, मंथरा ने उपेक्षा से कहा, लेकिन मुझे मुनाफा ज़्यादा पसंद है। व्यापार में सही घोड़े पर दाव लगाना चाहिए। यह राम और भरत के बीच का चयन नहीं है, यह कौशल्या और केकई के बीच का चुनाव है। और यह तो सब मानेंगे कि जीत केकई की ही होगी, यह निश्चित है। राम संभवतः समर्थ हैं, लेकिन उनमें केकई पर नियंत्रण पाने की योग्यता नहीं है। जी स्वामिनी। यह भी मत भूलो कि कुलीन लोग राम से नफरत करते हैं। वे उन्हें करछप की हार का दोषी मानते हैं। तो राम के लिए अच्छा पद संरक्षित करना हमें काफ़ी महंगा पड़ेगा। वहीं भरत को राजनयिक मामलों का प्रमुख बनाने में हमें मेहनत नहीं करनी होगी और इसमें लागत भी कम आएगी, द्रुह्यु ने मुस्कुराकर कहा। हाँ, और यह व्यापार के नज़रिए से अच्छा होगा। और मैं सोचता हूँ कि रानी केकई भी मेहरबान हो जाएंगी और वह हमारे हित में ही होगा। मैं इसका ध्यान रखूंगा स्वामिनी। राजगुरु वशिष्ठ अयोध्या से दूर हैं और इससे हमारा काफ़ी काम आसान हो जाएगा। वह राम के कट्टर समर्थक हैं। राजगुरु का नाम लेकर द्रुह्यु मन ही मन पछता रहा था। तुमने अभी तक पता नहीं लगाया कि गुरुजी आखिर गए कहाँ हैं? मंथरा ने चिढ़ते हुए पूछा। वह इतने लंबे समय के लिए कहाँ गए होंगे? वह कब लौट रहे हैं तुम्हें कुछ नहीं पता। नहीं स्वामिनी, द्रुह्यु ने सिर झुकाए हुए कहा, मैं क्षमा चाहता हूँ। कभी कभी मैं सोचती हूँ कि मैं तुम्हें किस बात की पगार देती हूँ। द्रुह्यु डर से मुंह बंद किए खड़ा रहा। मंथरा ने उसे हाथ से बाहर जाने का इशारा कर दिया।